आपने ये वीडियो ओपन कर ही लिया क्योंकि आपका law of attraction आपको यहाँ तक लाया है। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड या यूनिवर्स कौन सी भाषा समझता है? किस भाषा को समझकर, सुनकर वो हमारी विशेष पूरी करता है? इस दुनिया में हज़ारों बोलने के और बात करने के तरीके हैं, लेकिन सभी तरीके हम इंसानों ने ही बनाए हैं। और हमें लगता है कि जिस भाषा से हम एक दूसरे से बात करते हैं, उसी भाषा को यूनिवर्स या गॉड या हमारा सबकॉन्शियस माइंड भी सुने, लेकिन ऐसा नहीं होता। यूनिवर्स आपके शब्दों को कभी नहीं सुनता, बल्कि वो शब्द तो वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाते। और हम ये बोलते हैं कि ईश्वर हमारी नहीं सुनता, हमारी विशेष पूरी नहीं करता। हम रोज़ प्रार्थना करते हैं, रोज़ दुआ करते हैं, रोज़ affirmations बोलते हैं, पर कुछ असर नहीं होता। क्यों हमारी किस्मत नहीं बदल रही है? क्योंकि यूनिवर्स कभी शब्द नहीं सुनता, बल्कि आपकी भावना और आपके दिमाग में चल रहे चित्रों को समझता है। क्योंकि अगर बोलने से दुआ कबूल होती तो सभी ऐसे लोग जो बोल नहीं पाते, उनको कभी भी कुछ नहीं मिल पाता। उनके साथ ये नाइंसाफ़ी होती। ज़रा सोचिए, हमारे पूर्वजों ने कितनी बड़ी और कितनी ज़रूरी चीज़ों को खोजा। आग, पहिए, हथियार, घर, ये सब तब खोजे गए जब मनुष्य बोलता नहीं था, लेकिन सोचता था और वही ज़रूरी भी था। उसी प्रकार वैज्ञानिकों को देखिए, वैज्ञानिकों द्वारा जितने भी बड़े आविष्कार हुए हैं वो उनके दिमाग में थे, एक इमेज के रूप में। उसके बाद वो हकीकत में आए और आखिरकार बाद में उनका नाम रखा गया। ये तो वो चीज़ें हैं जिनको अस्तित्व में लाया गया, जो शायद हमारे लिए बहुत मुश्किल है। हम तो उन चीज़ों को भी आकर्षित नहीं कर पा रहे जो पहले से ही बनाई जा चुकी हैं। सोचिए इसमें क्या मुश्किल है, कमी कहाँ हो रही है? अगर कहीं कमी है तो वो हमारी है, हमारी तरफ से है, हमारे दुआ प्रार्थना करने के तरीके में है। हमेशा याद रखिए, जो भी आप सोचते हैं वही आपके जीवन में आपको मिलता है। जो आप बोलते हैं वो कभी नहीं मिलता। प्रकृति ऐसे ही काम करती है और हमें स्वीकारना भी होगा। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या बोलकर प्रार्थना करना या अफर्मेशन बोलना गलत है? नहीं, ये गलत नहीं है। लेकिन ये सोचना कि कोई सुपर पावर इसको सुन रही है, ये गलत है। जब आप कोई शब्द बोलते हैं तब आपके दिमाग में क्या चित्र बनता है, क्या भाव आता है, सिर्फ इसको ही यूनिवर्स के द्वारा रिसीव किया जाता है। लेकिन आपको अक्सर बोलकर ही प्रार्थना करने की सलाह मिलती है।
ये ध्यान रखिएगा, जो आप सोचते हैं ज़रूरी नहीं कि आप वो बोलें, लेकिन जो आप बोलते हैं वो आपको सोचना ही पड़ता है। इसलिए बोलिए जो बोलना है, मांगिए जो मांगना है, लेकिन जो बोलते हैं उसको सही से बोलिए, सही से महसूस कीजिए, आपका काम ज़रूर बनेगा। हौसला रखिए और विश्वास रखिए। और हाँ, अगर आप चाहें तो मैं आपके लक्ष्य को पाने में आपकी सहायता कर सकता हूँ, मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अब मैं मिलूँगा आपको अपनी दूसरी वीडियो में, जाकर देख लीजिए। मैं हूं आपका दोस्त RAHUL JAJORIYA। Bye bye, take care, खुदा हाफिज़, शब्बा खैर, आस्ता ला बीस्ता।